Chennai Express के इस थिएट्रिकल की मेन हाईलाइट है एक्ट्रेस Deepika padukone. इस थिएट्रिकल में दीपिका की डायलॉग से लेकर एक्टिंग की काफी तारीफ की जा रही है और ऐसा कहना गलत ना होगा कि फिल्म के फर्स्ट थिएट्रिकल में शाहरुख से ज्यादा लाइमलाइट दीपिका ले उड़ी है। अब अगर आप सोच रहे हैं कि हमें या आपको ही ऐसा लग रहा है तो जनाब फिल्म के डायरेक्टर Rohit Shetty को सुनिए।
Deepika padukone को एक पूरे ही अलग अवतार में आपने उतारा है। प्रोमो की जो हाईलाइट अगर मैं कहूँ तो Deepika padukone का जो एक्सेंट है और जिस तरह से वो बात कर रही हैं, इसके बारे में बोलिए।
प्रोमो का नहीं, फिल्म का हाईलाइट ही Deepika padukone है। एंड
शाहरुख खान नहीं, Deepika padukone है। नहीं बोलिए
आप उनसे पूछेंगे तो वो भी यही कहेंगे।
जी।
एंड uh, बहुत मेहनत की है दीपिका ने।
वेल, रोहित का साफ साफ कहना है कि Deepika padukone इस फिल्म की मेन हाईलाइट है और खुद शाहरुख खान भी इस बात को कबूल करेंगे। अब रोहित ने शाहरुख खान की बात की तो हमने शाहरुख से भी पूछ लिया कि क्या दीपिका है फिल्म की मेन हाईलाइट।
मैं रोहित और दीपिका से कुछ देर पहले बात कर रहा था, तो वो उनका कहना ये था कि ये सिर्फ और सिर्फ Deepika padukone की फिल्म है और शाहरुख खान भी इससे आ, मतलब हामी भरेंगे इसमें।
एब्सोल्युटली, I truly believe, क्योंकि जब भी एक फिल्म होती है जिसमें एक्शन है, जिसके माहिर हैं, जिसमें इंटेंसिटी है, जिसके माहिर हैं, uh, मेरे को ये थोड़ी बहुत महारत है, सबको, हम दो सौ ढाई सौ लोगों ने काम किया है। लेकिन अगर फिल्म के अंदर कहीं पर भी एक ऐसी फिल्म बने जो जर्नी की फिल्म होती है या रोड फिल्म जिसे कहते हैं, और उसमें जो इंटरेस्ट या the object नहीं बोलना चाहिए सॉरी, लेकिन the person of desire अगर वो uh, खूबसूरत हो जो हैं, uh, दीपिका हैं या काम अच्छा करती हैं वो करती हैं, लेकिन एक स्पेशल मैजिक हो जाता है कभी कभी करते करते जो खुद भी नहीं मालूम पड़ता जब फाइनली फिल्म आती है। uh, तो I think Deepika इस फिल्म में मैजिकल।
वेल, अब तो शाहरुख ने भी इस बात को कंफर्म कर दिया है कि इस फिल्म की यू एस पी Deepika padukone ही है। अब ऐसे में ये कहना गलत ना होगा कि Deepika padukone पर आजकल भगवान कुछ ज्यादा ही मेहरबान है। पहले ही दीपिका की फिल्म ये जवानी है दीवानी एक सौ पचास करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर चुकी है और अब उन्हें Chennai Express के लिए मिल रहे हैं ढेर सारे प्रेजेस। वेल, ऐसे में अब ये कहना भी गलत ना होगा कि दीपिका एक्सप्रेस अब बन चुकी है bollywood की सबसे fastest train. For Kunal Mandekar, Zoom, Mumbai.